नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खबरें लेकर आए। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए दोस्तों चार बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है सीबीआई डायरेक्टर आलोक वर्मा और स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना के बीच घमासान क्यों मची हुई है, आखिरकार इनके बीच क्या कारण है, क्या आप जानते हो? हम आपको इसके पीछे का कारण बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है निक जोनस प्रियंका चोपड़ा से शादी क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे भी क्या कारण है, हम आपको पूरा कारण बताएंगे कि आखिरकार निक जोनस ने इंटरव्यू में क्या कहा। और दोस्तों हम आपको बताएं 11 नवंबर से छठ पूजा शुरू हो रही है, चार दिन तक यह महापर्व चलेगा। हम आपको पूरा विवरण देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, यदि आप पोस्ट ऑफिस के अंदर इंश्योरेंस लेना चाह रहे हो तो दोस्तों हम आपको बताएंगे पोस्ट ऑफिस के अंदर लाइफ इंश्योरेंस दिया जा रहा है। दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आपको यह इंश्योरेंस लेना है और कैसे लेना है, हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है सीबीआई डायरेक्टर आलोक वर्मा और स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना के बीच घमासान मचा हुआ है। क्यों घमासान मचा हुआ है, दोनों ही सीबीआई डायरेक्टर क्यों आपस में लड़ रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है। और दोस्तों हम आपको बताएं भारत की जो सर्वोच्च संस्था है सीबीआई, उसके ऊपर क्या दाग लग रहा है, हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों लोगों का विश्वास अब सीबीआई से थोड़ा कम हुआ है, क्योंकि दोस्तों जो सीबीआई के डायरेक्टर हैं राकेश अस्थाना और आलोक वर्मा दोनों ही आपस में लड़ रहे हैं और दोस्तों दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ गंभीर आरोप भी लगा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों इनकी जो केस है दोस्तों, इन दोनों का केस है सीबीआई का, वह सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है। और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने सीवीसी को 12 नवंबर तक इन दोनों के खिलाफ जो भी आरोप है दोस्तों उनकी जांच करने के आदेश दिए हैं और 12 नवंबर को रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों पेश करनी है सीवीसी को। तो दोस्तों हम आपको बताएं आखिरकार इन दोनों ने ऐसा क्या किया है और कौन-कौन से वो आरोप है जो दोनों एक दूसरे के ऊपर लगा रहे हैं। आप मोइन कुरैशी को जानते होंगे, यह बहुत बड़ा मीट व्यापारी है। और दोस्तों हम आपको बताएं मोइन कुरैशी ने 2 करोड़ की रिश्वत दी थी, किसको दी थी? आलोक वर्मा को दी थी या राकेश अस्थाना को दी थी? दोस्तों दोनों ही सीबीआई डायरेक्टर एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। और दोस्तों हम आपको बताएं आलोक वर्मा के ऊपर एक आरोप और लग रहा है। दोस्तों आलोक वर्मा ने क्या किया हम आपको बताएं, उन्होंने आईआरसीटीसी केस में जो जांच चल रही है दोस्तों, और ये जांच चल रही है दोस्तों लालू प्रसाद यादव के खिलाफ। दोस्तों इस जांच के अंदर उन्होंने दखल अंदाजी करी है। दोस्तों दोनों ही डायरेक्टरों के खिलाफ जो भी मामला है दोस्तों वह सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है और सोमवार को दोस्तों जो सीवीसी संस्था है दोस्तों वह इन दोनों के खिलाफ जो जांच कर रही है उसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करेगी। तो दोस्तों हमको देखना है कि आखिरकार सीवीसी क्या रिपोर्ट पेश करती है और दो करोड़ की रिश्वत किसने ली है, राकेश अस्थाना ने ली है या आलोक वर्मा ने ली है। दोस्तों यह हमको देखना होगा और हम आपको पूरी खबर बताएंगे कि आखिरकार इसमें अपराधी कौन है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, निक जोनस प्रियंका चोपड़ा से शादी क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे कौन सी बड़ी वजह है। दोस्तों हम आपको बताएं प्रियंका चोपड़ा की जो उम्र है दोस्तों वह निक जोन्स से काफ़ी बड़ी है। और दोस्तों हम आपको बताएं निक जोन्स आखिरकार क्यों शादी कर रहे हैं प्रियंका चोपड़ा को, क्या उनको कोई और लड़की नहीं मिली? हाँ दोस्तों उनको और कई लड़कियां मिल सकती थी, लेकिन दोस्तों निक जोन्स ने एक अपने इंटरव्यू में क्या कहा, हम आपको पूरा इंटरव्यू अपनी जबानी सुनाते हैं। दोस्तों हम आपको पहले ये बताएं कि प्रियंका चोपड़ा और निक जोन्स जल्दी शादी करने वाले हैं। और दोस्तों कुछ समय पहले ही प्रियंका ने अपनी गर्ल्स गैंग के साथ बैचलर पार्टी की है और अब शादी के कुछ दिन पहले ही निक ने प्रियंका को लेकर एक इंटरव्यू में दोस्तों एक ऐसा बयान दिया दोस्तों जिससे प्रियंका चोपड़ा खुश हो गई है। हाँ दोस्तों कौन सा ऐसा बयान दिया है निक ने कि जिसको सुनकर प्रियंका खुश हो गई है। दोस्तों प्रियंका को उन्होंने अपना बेस्ट पार्टनर बताया है। क्यों बताया है? क्योंकि दोस्तों निक जोन्स ने कहा है कि मैं उनके सामने वैसा ही लगता हूँ जैसा मैं हूँ, मतलब वह बनावटी नहीं लगते हैं। और दोस्तों निक ने यह बात भी कही है कि अपने पार्टनर के साथ मैं हमेशा ईमानदार रहता हूं और वह भी मेरे साथ हमेशा ईमानदार रहती है। दोस्तों निक को यही चाहिए। दोस्तों निक ने यह बात इंटरव्यू के अंदर कही है। दोस्तों यह बात सुनकर प्रियंका चोपड़ा काफ़ी खुश हो गई है। दोस्तों हम आपको इस बात की भी जानकारी दे दें, प्रियंका चोपड़ा और निक जोन्स की शादी एक या दो दिसंबर को हो सकती है। दोनों की शादी जोधपुर के उम्मेद भवन में होगी और हम आपको बताएं दोस्तों जिसके लिए तैयारियां भी शुरू हो चुकी है। इनकी शादी का जो समारोह होगा दोस्तों वह तीन दिन तक जोधपुर में ही चलेगा। तीस नवंबर से दो दिसंबर तक चलेगा। प्रियंका और निक के घर वाले इस शादी में काफ़ी उत्साहित नजर आ रहे हैं। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, छठ पूजा ग्यारह नवंबर से शुरू होने जा रही है। दोस्तों यदि आप छठ पूजा का व्रत कर रहे हो, छठ पूजा का व्रत करने से दोस्तों बहुत सारा पुण्य प्राप्त होता है। दोस्तों हम आपको बताने जा रहे हैं, यदि आप छठ पूजा कर रहे हो तो दोस्तों यह छठ पूजा चार दिनों तक चलेगी। दोस्तों हम आपको बताएं, प्रकृति पूजा और आस्था का जो महापर्व है छठ पूजा, पहला दिन होगा दोस्तों नहाए खाए का। और दोस्तों नहाए खाए रविवार 11 नवंबर को शुरू हो रहा है। और दोस्तों हम आपको बताएं, अगले चार दिनों तक यह पर्व चलेगा। सोमवार यानी 12 नवंबर को खरना है, मंगलवार 13 नवंबर को सूर्य भगवान को अर्घ देना है दोस्तों शाम को। और दोस्तों हम आपको बताएं, बुधवार 14 नवंबर को सुबह सूर्य भगवान को अर्घ देना है। इस प्रकार दोस्तों यह पर्व चार दिन चलेगा। हम आपको बताएं दोस्तों, इस व्रत में 36 घंटे तक व्रत किया जाता है और वो भी निर्जला। हाँ दोस्तों, बिना जल के। दोस्तों हम आपको बताएं, बिहार और पूरी उत्तर प्रदेश में छठ पर्व पूरी आस्था और भक्ति के साथ मनाया जाता है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कठिन व्रत है। यदि आप चार दिनों तक निर्जला व्रत रखोगे तो दोस्तों हम आपको बताएं, जो छठ मैया है दोस्तों वह आपके जीवन के अंदर दोस्तों सुख समृद्धि भर देगी। हम आपको बताएं, यदि आप छठ पूजा कर रहे हैं तो दोस्तों आपको इन बातों का अवश्य ध्यान रखना है। दोस्तों कौन सी बातों को आपको ध्यान रखना है? पहली बात यह है दोस्तों कि आप जो है पीतल व तांबे के पात्रों से ही अर्घ दे। हाँ दोस्तों, आपको चांदी, स्टील, शीशा व प्लास्टिक के पात्रों से सूर्य भगवान को अर्घ नहीं देना है। दोस्तों दूसरा यह है कि पीतल के पात्र से दूध का अर्घ देना चाहिए, तांबे के पात्र में दूध से अर्घ नहीं देना चाहिए। और दोस्तों जो बड़े-बड़े ज्योतिष है उनके अनुसार छठ महापर्व खासकर शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि का पर्व है। वैदिक मान्यता यह है कि दोस्तों नहाए खाए से सप्तमी के पारण तक उन भक्तों पर षष्ठी माता की कृपा बरसती है जो श्रद्धा पूर्वक व्रत रखते हैं। तो दोस्तों हमने आपको पूरी खबर बताई है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, यदि आप पोस्ट ऑफिस के अंदर लाइफ इंश्योरेंस लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों आप ले सकते हो। हम आपको यह बताएंगे दोस्तों, पोस्ट ऑफिस के अंदर जो लाइफ इंश्योरेंस की स्कीम है दोस्तों वह काफ़ी पुरानी है, या यूं कहे दोस्तों सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस की जो स्कीम है दोस्तों वह पोस्ट ऑफिस ने शुरू करी थी। दोस्तों हम आपको बताएं, इसकी शुरुआत हुई थी अट्ठारह सौ चौरासी के अंदर। हाँ दोस्तों, अट्ठारह सौ चौरासी के अंदर इसकी लाइफ इंश्योरेंस की शुरुआत करी गई थी। और दोस्तों हम आपको बताएं, एक फरवरी अठारह सौ चौरासी को पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस यानी पीएलआई पेश किया गया था। और दोस्तों जब से ही यह पीएलआई चल रहा है, हम आपको बताएं दोस्तों इस स्कीम के अंतर्गत अब तक तिरालीस लाख से ज़्यादा पॉलिसी होल्डर है। और हम आपको इस बात की भी जानकारी दें दोस्तों, इस स्कीम के तहत आपको दोस्तों 10 लाख रुपए तक का लाइफ इंश्योरेंस मिलेगा। हम आपको बताएं दोस्तों, पीएलआई के इस प्लान को सुरक्षा के नाम से भी जाना जाता है। यह एक ऐसा प्लान है जहां बीमाकर्ता की मौत के बाद जो भी बोनस अर्जित होता है दोस्तों, वह जो भी कानूनी उत्तराधिकारी होता है उसको सौंप दिया जाता है। और हम आपको बताएं दोस्तों, इस प्लान में प्रवेश करने की जो उम्र है दोस्तों वह है कम से कम 19 वर्ष और अधिक से अधिक रहेगी 55 वर्ष। हम आपको बताएं पीएलआई के इस प्लान के अंतर्गत कम से कम सुनिश्चित बीमित राशि बीस हजार रुपये और अधिक से अधिक बीमित राशि 10 लाख रुपए है। दोस्तों आप यह इंश्योरेंस ले सकते हो। दोस्तों बहुत अच्छी खबर है आप लोगों के लिए। दोस्तों हमने आपको पूरी खबर बताई है। आप हमारा जो चैनल आज खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।